Good morning friends, welcome back to my channel. तो फ्रेंड्स, आज महाशिवरात्रि है और महाशिवरात्रि के पर्व के अवसर पर आप सभी को हार्दिक दिल से शुभकामनाएँ और भोलेनाथ आप सभी की मनोकामना पूर्ण करे, आपके परिवार में सुख शांति और समृद्धि लाए। तो चलिए फ्रेंड्स, आज हम अपने टॉपिक पर आते हैं। तो आज मैं आप लोग से देसी जरबेरा की देखभाल हम कैसे करें, इसी टॉपिक पर बात करूंगी और कैसे जगह पर रखें, वाटरिंग का कैसे ख्याल करें, कैसी मिट्टी तैयार करें और कौन से फर्टिलाइज़र दें। तो देखिए, मैंने देसी जरबेरा के लगभग आठ प्लांट अपने गार्डन में ऐड किए हैं और हाइब्रिड वैरायटी के भी जरबेरा आते हैं, लेकिन मैंने अभी तक अपने गार्डन में ऐड नहीं किया है और देखूँगी नेक्स्ट ईयर ज़रूर ऐड करूँगी। तो देखिए कितने अच्छे खूबसूरत फ्लावर्स आ रहे हैं और कुछ प्लांट ऐसे हैं जिसमें मेरी फ्लावरिंग अभी नहीं हुई है, कलियां आई हैं इस तरह से और कुछ में अभी कलियां नहीं आई हैं और कुछ प्लांट जो हैं फ्लावरिंग पर आ गए हैं। तो मेरे पास आठ प्लांट हैं और देखिए कितना अच्छा बूसी हो गया है और काफ़ी अच्छा है। तो चलिए इसकी मिट्टी के बारे में बात कर लेते हैं। तो जरबेरा के प्लांट के लिए आप बिल्कुल वेल ड्रेन मिट्टी तैयार कीजिए, क्योंकि ये प्लांट अक्सर फंगस अटैक से पूरा प्लांट ही ख़राब हो जाता है और दूसरा बड़ा कारण है ओवर वाटरिंग। तो यदि आप इनमें लगातार पानी देते रहेंगे तो इनकी जड़ें जो है फंगस लगकर पूरे प्लांट को ख़राब कर देती है। तो पानी का विशेष ध्यान देना है। तो मिट्टी किस तरह से हम बनाएं, तो इसके लिए फ्रेंड्स आप एक भाग मिट्टी लीजिए, एक भाग राइस हस्क लीजिए। राइस हस्क का रिजल्ट मुझे बहुत अच्छा मिला है। और एक भाग रेत ले लीजिए, फंगिसाइड पाउडर, एप्सम सॉल्ट और नीम खली। इस तरह से आप इसकी मिट्टी तैयार कर सकते हैं और इसी मिट्टी पर आप इनको लगाइए। और मैंने भी लिया था प्लांट और देखिए कितनी अच्छी इनकी ग्रोथ भी आ गई, कितने खूबसूरत सुंदर सुंदर से फ्लावर्स आ रहे हैं। और इनके फ्लावर काफ़ी दिनों तक प्लांट में रहते हैं और मुरझाते नहीं हैं जल्दी, काफ़ी दिनों तक अच्छे से रहते हैं। तो फ्रेंड्स इस तरह से आप इसकी मिट्टी तैयार कीजिए। और देखिए मैंने इसको ऐसे जगह पर प्लेस किया है जहां पर लगभग इसको तीन से चार घंटे की सनलाइट मिलती है। ज़्यादा सनलाइट वाले जगह पर मत रखिए, नहीं तो इनकी पत्तियां जो है जलने लग जाती हैं। तो इस तरह से आपको ध्यान देना है। और जो इनके फूल इस तरह सूख जाते हैं उन फूलों को कट करके आपको हटाते जाना है। और एक स्टिक निकलती है फ्रेंड्स, उसी में इनकी कलियां होती है। तो जब भी आप फूलों को कट करें तो नीचे बिल्कुल स्टिक को नीचे से कट करें। और इनसे आप बीज भी कलेक्ट कर सकते हैं। देखिए इस तरह से मैंने बहुत सारे बीज कलेक्ट करके रखे हैं अभी अभी। और देखिए इस तरह से इनके बीज होते हैं, तो आप बीज भी कलेक्ट कर सकते हैं बिल्कुल छोटे छोटे से। देखिए इस तरह से जो नीचे वाला भाग है, यहाँ यहाँ से नीचे वाला भाग, वही इनके बीज है। तो ये तो अभी अच्छे से सूखा नहीं था और मैंने ये फ्लावर कट कर दिए हैं। तो आपको जब बीज कलेक्ट करने हो तो फ्लावर को प्लांट में ही बहुत अच्छे से सूखने दीजिए, उसके बाद उसको कलेक्ट कीजिए। तो आप उससे बहुत सारे नेक्स्ट ईयर प्लांट भी तैयार कर सकते हैं।
तो इस तरह से हम कर सकते हैं फ्रेंड्स, और वाटरिंग का आपको विशेष ध्यान देना है। तो जब भी जरबेरा के प्लांट को आप पानी दें, हमेशा गमले की मिट्टी एक से डेढ़ इंच की मिट्टी जो है सूखी हो तभी इनमें पानी डालें, नहीं तो पानी मत दीजिए। लगभग मैं तो इनको एक से दो दिन हो जाते हैं मैं इनको वाटरिंग नहीं करती हूँ, जब मुझे लगता है कि इनको पानी की ज़्यादा ज़रूरत है। और आपको पता चल भी जाएगा, क्योंकि जब पानी की ज़रूरत पड़ती है तो जरबेरा के जो जो इनकी पत्तियाँ हैं वो बिल्कुल मुरझा जाती हैं, बिल्कुल लटक सी जाती हैं। तो आपको पता भी चल जाएगा कि इनमें पानी डालना है। और लगातार यदि आप पानी डालते जाएंगे तो फंगस अटैक होगा और प्लांट ख़राब हो जाएगा। और फ्रेंड्स, आपको हर दस दिन में फंगीसाइड का स्प्रे भी करना है, फंगीसाइड पाउडर का। और इनकी पत्तियां जब आपको लगे कि येलो हो रही हैं तो इनके गमले में आधा चम्मच एप्सम सॉल्ट डालकर गुड़ाई कर दीजिए। और फर्टिलाइज़र कौन सा यूज़ किया है मैंने, तो मैंने इनको वर्मी कंपोस्ट दिया है। उसके दस दिनों बाद मैंने लिक्विड फर्टिलाइज़र जो सरसों खली और नीम खली का जो मैं लिक्विड फर्टिलाइज़र बनाती हूँ, वही मैंने जरबेरा के प्लांट को दिया है। और आज मैं दूंगी फ्रेंड्स, काफ़ी दिनों बाद, लगभग दो महीने हो गए, आज मैं इनको एन पी के नाइनटीन नाइनटीन भी दूंगी। तो एन पी के नाइनटीन नाइनटीन भी आप जरबेरा के प्लांट को दे सकते हैं और अच्छे से फ्लावरिंग ले सकते हैं। तो इसकी बहुत कम मात्रा लेनी है क्योंकि ये केमिकल है। तो इस तरह से देखिए, आपको बिल्कुल आधा चम्मच लेना है और ये एक लीटर का पानी है, एक लीटर पानी है, तो इसमें आधा चम्मच इस तरह से लेकर अच्छे से घोल लीजिए। और मेरे पास आठ गमले हैं, छोटे छः छः इंच के आठ गमले हैं, तो मैं सभी में थोड़ा थोड़ा सा पानी डालूंगी। एक ही गमले में मैं इतने सारे पानी नहीं डालने हैं, बस थोड़ा थोड़ा सा पानी डालना है। तो मैं एक लीटर को आठ गमले में मैं दूंगी, तो उस हिसाब से आप अंदाज़ा लगा लीजिए कि कितना कितना पानी डालना है गमले में, इस तरह से। और इसका रिजल्ट भी बहुत अच्छा मिलता है, आपके प्लांट में बहुत अच्छे से फ्लावरिंग होगी। और सरसों खली का लिक्विड फर्टिलाइज़र तो हमने दिया ही है। और अब समर सीजन आ रहे हैं फ्रेंड्स, तो ज़्यादा फर्टिलाइज़र प्लांट को देने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। आप बस वाटरिंग समय समय पर कीजिए। और समर सीजन की वजह से हमको डेली पानी डालना पड़ेगा, चाहे मॉर्निंग में हो चाहे शाम को हो। और वैसे तो सुबह ही पानी डालना चाहिए, लेकिन समय की कमी की वजह से अक्सर मैं भी शाम को ही पानी देती हूँ प्लांट को, सुबह बिल्कुल समय नहीं रहता है। तो इस तरह से हम जरबेरा की देखभाल कर सकते हैं। फंगीसाइड का स्प्रे आपको हर 10 से 15 दिनों में बिल्कुल करना ही है, फंगस अटैक के चांसेस बहुत रहते हैं। और इनको आप नेक्स्ट ईयर के लिए बचा सकते हैं। लेकिन एक बात कहना चाहूँगी फ्रेंड्स कि जो जितने भी विंटर के प्लांट हैं, अधिकतर प्लांट आप नेक्स्ट ईयर के लिए सेव करके रख सकते हैं, लेकिन उसके लिए आपको जगह की ज़रूरत पड़ेगी। जगह कैसी कि यदि ज़्यादा सनलाइट होती है समर सीज़न में, गर्मी के दिनों में आपको उनको गर्मियों से बचाना है और बारिश के दिनों में बारिश के पानी से बचाना है। तो आपको, आपके पास यदि ऐसी जगह है जहाँ पर आप इनको बारिश से और गर्मी से बचा सकते हैं, तभी ये आपके लिए नेक्स्ट ईयर के लिए सेव हो सकते हैं। लेकिन मेरे पास भी मैं टेरिस पे गार्डनिंग करती हूँ तो मेरे पास भी संभव नहीं है कि मैं विंटर सीज़न के बहुत सारे प्लांट बचा सकूँ, क्योंकि जगह ही नहीं है। आप लोगों ने देखा मेरे टेरिस में लगभग चारों तरफ़ फ्लावर्स के प्लांट हैं। तो इतने सारे प्लांट रख पाना मेरे लिए संभव नहीं है। तो जिनके पास जगह है उनके लिए है फ्रेंड्स, वो नेक्स्ट ईयर के लिए सेव करके रख सकते हैं, नहीं तो इनके बीज भी कलेक्ट करके आप नेक्स्ट ईयर लगा सकते हैं। तो इस तरह से आप रखिए, ज़्यादा सनलाइट में मत रखिए, ज़्यादा सनलाइट में रखने से इनकी पत्तियाँ और फूल भी ख़राब होते हैं और पत्तियाँ जलने लगती है। तो बस फ्रेंड्स, मैं अपने जरबेरा के प्लांट को इतना ही केयर करती हूँ और तो मैं कुछ नहीं करती और ज़्यादा फर्टिलाइज़र भी मैं नहीं देती हूँ। जो लिक्विड फर्टिलाइज़र जब बनाती हूँ वो दे देती हूँ। वर्मी कंपोस्ट कभी पंद्रह दिन में, बीस दिन में, कभी तो एक एक महीना, डेढ़ डेढ़ महीना भी हो जाता है और अच्छे से फ्लावरिंग करता है। तो आशा करती हूँ फ्रेंड्स आज का वीडियो ज़रूर अच्छा लगेगा। अगर अच्छा लगे तो मेरे चैनल को लाइक सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा, बेल आइकन को प्रेस कीजिएगा ताकि आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल सके। और जरबेरा में आप लोगों ने देखा ही है बहुत अच्छी फ्लावरिंग हो रही है। तो फिर मिलती हूँ फ्रेंड्स, बाय बाय।